Corona के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के प्रकोप को ध्यान में रखते हुए nagpur महानगर पालिका ने फिर से 15 दिसंबर 2021 तक नगर निगम क्षेत्र में कक्षा पहली से सातवीं तक के लिए स्थगित कर दिया है। मनपा आयुक्त राधाकृष्ण बी ने शुक्रवार को इस संदर्भ में आदेश जारी किया। 15 दिसंबर के बाद corona को लेकर स्थिति की समीक्षा के बाद आगे के आदेश जारी किए जाएंगे। हालांकि नगर निगम क्षेत्र में आठवीं से बारहवीं तक की कक्षाएं पहले की तरह जारी रहेगी, ऐसी जानकारी भी इस दौरान उन्होंने दी। महाराष्ट्र सरकार ने पहली से सातवीं कक्षा शुरू करने के निर्देश दिए थे। हालांकि मनपा आयुक्त ने corona के नए वेरिएंट के खतरे को देखते हुए इस कक्षा में स्कूलों को शुरू होने से टाल दिया। यह निर्णय मनपा आयुक्त द्वारा संक्रामक रोग अधिनियम अठारह सौ सत्तानवे और आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के तहत प्रदत्त शक्तियों के अनुसार लिया गया है। शिक्षा विभाग की ओर से जारी सर्कुलर के मुताबिक कक्षा पहली से सातवीं तक की नियमित कक्षाएं अगले आदेश तक पूरी तरह बंद रहेगी। हालांकि इस क्लास की ऑनलाइन पढ़ाई जारी रहेगी। इस संदर्भ में आदेशों के अनुसार समय-समय पर जारी किए गए आदेश, दिशा निर्देशों और उन पर लागू होने वाले निरोधक आदेश और उपाय अगले आदेश तक लागू रहेंगे। इस कार्यालय द्वारा समय-समय पर कोविड 19 के निषेध के लिए जारी दिशा निर्देशों का उल्लंघन करने वाला कोई भी व्यक्ति आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 की धारा 51 से 60 और भारतीय दंड संहिता की धारा 188 के अनुसार अभियोजन के लिए उत्तरदायी होगा। Corona वायरस के नए स्ट्रेन ओमिक्रॉन की हाल ही में पहचान की गई है और इसे विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा वायरस का एक प्रकार घोषित किया है। नगर आयुक्त राधाकृष्ण बी ने नागरिकों से सभी नियमों और विनियमों का पालन करने और घर से बाहर निकलते समय मास्क, सैनिटाइजर और सामाजिक दूरी रखने की अपील की है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ दिशा हटवार, INBCN news, nagpur.